हाई गाईज, वेलकम बेक टू मैई चैनल, कैसे हो आप सब लोग गाईज, आज की इस वीडियो में मैंने एक बहुत ही सिंपल सा मेकप लुक क्रेट किया है, बट यह मेकप लुक बहुत स्पेशल है, स्पेशल पता ही क्यों, क्योंकि यह स्पेशली है फॉर मौनसून, मौनस मैं बहुत अच्छे से पानी का स्प्रेश अपने फेस पे कर रही हूँ, जिससे यह क्लियर हो सके आपको कि यह मेकप बहुत है, जो स्केन में चिपचिप होती है, उसको कम करने के लिए हमें क्या क्या स्टेप करने चाहिए, वो मैं आपको वीडियो में आगे जरूर आपने बहुत सारे ब्यूटी इंफ्लोएंसर को देखा होगा, बट क्या होता ना गाइस, उपर से स्प्रे करके प्रूफ देना बहुत इजी होता है, अभी हमने मेकप फिक्सर लगाया है, तो मेकप वैसे भी नहीं निकलेगा, में क्या होता है, कि जो हमारी स्किन से एक्स चिपी गर्मी है, इसमें अगर आपको किसी फंक्शन में जाना है, तो आप किस तरीके से अपना मेकप कर सकते हो, चलिए मैं आपको बताती हूँ, फेस को अच्छे से वाश करना है, पहले जो भी आपकी स्किन टाइप है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको फेस वाश चूज करना है, स्किन को एक्सफोलियेट कर लेना, कोई डेट स्किन सेल्स की लियर नहीं रहनी चाहिए, और उसके बाद आइस की मसाज जरूर करनी है, इससे क्या होगा जो भी ओपन पोर्स हैं, वो श्रिंक हो जाएंगे, तो एक्सेस ओयल का प्रोडक्शन नहीं होगा, आइस की मसाज के बाद हमें तुरंत अपना मेकप स्टार्ट करना है, ऐसा नहीं कि हमने आइस की मसाज कर ली और 15-20 मिनट बाद अपना मेकप स्टार्ट कर रहे हैं, जब आपकी स्किन बिल्कुल ठंडी रहती है आपको उसी टाइम अपना मेकप स्टार्ट करना है, जिसमें आपको सबसे पहले टोनर लगाना है जिससे आपकी स्कन को hydration भी मलेगा आपके पोर्ष भी minimize होंगे उसके बाद आपको मॉश्राइज करना अपने स्कन को तो आपको जो भी सीरू मॉश्राइजर पसंद हो जो आपकी स्कन के टाइप का हो आप उसे use करना बहुत सारे लोग जो मॉश् प्राइज का सब्सक्राइज उस मैं। आप लागा पुरूड़ को एक के अगर लगाना तो फिर वहीं गड़बड हो जाएगी और फिर मेकप आपका नहीं टिकेगा तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बाकी देखो गर्मी हो ज़ए सर्दी हो लिप बाम जरूर लगाना चाहिए लिपस हाइडरेट हो जाते हैं और उसके बाद लगाना है हमें प्राइमर तो वैसे तो प्राइमर अपने स्किन टाइप के जो बिल्कुल मैट हो ओई फ्री फाउंडेशन हो अगर मैं अपने फेवरेट की बात करूं तो मेरा फेवरेट है मेबलीन फिट मी जो मेरे स्किन पर बहुत लॉंग लास्टिंग भी रहता है और बिल्कुल पैची नहीं होता कहीं से कहीं तक मतलब पूरा-पूरा दिन नहीं करना है सेटिंग स्प्रे यूज करने से क्या होता है हमारा बेस लॉंग लास्टिंग हो जाता है वह अच्छे से सेट हो जाता है ट्रांसफर प्रूफ हो जाता है फिर मैंने कंसीलर लगाया हाइलाइटिंग कंसीलर है यह मेरा और इसको ब्लेंड करते टाइम भी मैंन ब्यूटी ब्लेंडर पे सेटिंग स्प्रे को अच्छे से मैंने स्प्रे किया और फिर उसके बाद उस कॉर्णर से ही मैं इसको ब्लेंड कर रही हूं ताकि मेरा कंसीलर बिल्कुल क्रीज ना करे और वो सेट रहे फिर अपने बेस को सेट करने के लिए आप पाउडर यूज कर मैंने माइक लेम का बनाना पाउडर यूज किया और यह प्रेस्ट बनाना पाउडर है आपकी स्किन जाधा ओईली है तो आप लूज बनाना पाउडर यूज करना फिर उसके बाद अपनी आइब्रोस को मैंने वेटन वाइल्ड के आइब्रो पैलेट से जो है अच्छे से और इसमें जो wax आती है ना उससे जब eyebrows को बाद में spoolie की help से आप सेट करते हो तो आपकी eyebrows बहुत long lasting हो जाती है बाकि eye makeup तो देखो आप कोई भी करो जैसा भी आपको पसंद है आप करो अपने dress के according है ना simple करना है dramatic करना है it's all up to you तो मैंने बहुती simple सा जो मुझे उस time मैं कुछ सोच के नहीं रखती कि मुझे कैसा करना है end moment पे मुझे जो समझ में आता मैं वैसा ही eye makeup कर लेती हो और उसके बाद मैं यहाँ पर यह pen eyeliner यूज़ कर रही हूँ Swiss beauty craze का यह waterproof है आप जो भी eyeliner या mascara यूज़ करो make sure वो waterproof होना चाहिए जो काजल यूज़ करो वो smudge proof होना चाहिए और उसके अलावा आपको कोई भी cream product अपने चहरे पे नहीं लगाना है इस monsoon season में especially हाँ अगर आपके skin बहुत जादा dry है तो आप definitely use कर सकते हो बट यह जो make-up है especially उनके लिए ही है जिनकी skin बहुत जादा चिप-चिपी रहती है मैं combination skin में हूँ लेकिन यह जो इस time पे जो यह monsoon season चल रहा है आपने face की contouring कर ली powder blush को long lasting बनाने के लिए आप यह trick यूज़ करो अपने brush को setting spray से गीला करो और उसके बाद blush को apply करो आपका blush कहीं नहीं जाएगा long lasting बन जाएगा जब तक आप खुद नहीं हटाओगे देन उसके बाद मैं यहाँ पे मार्स का new launch makeup fixer यूज़ कर रही हूँ अच्छा गाइज ऐसा नहीं है कि आप blend करने के लिए setting spray का यूज़ कर रहे हो तो आप बाद में makeup fixer का यूज़ नहीं कर सकते ऐसा कुछ नहीं होता है makeup को बहुत जादा long lasting बनाना है तो पहले setting spray का यूज़ कर लो blending के time देन उसके बाद last में आप makeup fixer जो भी आपको पसंद आप यूज़ कर सकते हो फिर मैंने highlighter लगाया और मैंने यहाँ पे sugar की lipstick लगाई और मेरा makeup हो गया complete और यह जो makeup है कि long lasting भी है sweat proof भी है sweat proof का मतलब यह नहीं है कि अब बिल्कुल भी pores में से पसीना आएगा यह नहीं आएगा लेकिन makeup खराब नहीं होगा मतलब इस season में कहीं आपको party function में जाना है आप यह tricks यूज़ करो आप देखो कि जब तक आप function से वापस आओगे आपका makeup टिकर रहेगा बट आप यह ध्याम देना जो भी product यूज़ करो आपके skin के according ही होना चाहिए skin type के according ही होना चाहिए so video पसंद आई हो तो video को like ज़रूर कर देना channel पे नहीं हो तो channel को subscribe ज़रूर कर लेना और मुझे instagram पे भी आप follow ज़रूर कर लेना so thank you, thanks for watching